हमको तो उसी दिन से चिंता है, अट्ठाईस तारीख से।
उसी दिन से आपको चिंता है।
हाँ हमको चिंता होगी कभी लोग बैठेंगे कैसे उनके साथ। परिवार नियोजन पे उन्होंने जो बात रखी महिलाओं के लिए, तो कितनी महिला एमएलए थी जो रो भी रही थी, और एक महिला तो इतना गंभीर आरोप लगाई जो सीनियर भी हैं।
हम्म।
मैंने देखिए भाजपा के लोग महिलाओं के मुंह से क्या-क्या कहवा देता है सत्ता में आने के लिए, और वो बोली भी कि माननीय मुख्यमंत्री जी गांजा पीते हैं और क्या-क्या करते हैं कि हम लोग को तो शर्म आ रहा है भाई।
हम्म।
अब तो हमको चिंता हो गई है इन महिलाओं का भाई कि इनकी सुरक्षा खतरे में है। और आज भी हम बोल रहे हैं, अपने बयान पे कायम है कि हमको ना उस दिन शर्म आई थी ना आज शर्म आ रही है।
हम्म।
जो शर्माया फिर वो गंगा जल के साथ वो तुलसी तांबा कैसे घोट लिया, कैसे फिर नीतीश कुमार जी के साथ चले गए वो लोग।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप लाइव स्ट्रीट देख रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एनडीए में शामिल हो गए और बिहार में एनडीए की सरकार बन गई। पल मोदी सरकार है केंद्र में और कार्यकाल का अंतिम बजट पेश किया गया है। लोग कह रहे हैं कि ये गरीब के लिए है, युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए। बात करने के लिए साथ Congress के कदावर नेत्री महिला विधायक प्रतिमा दास हैं। कैसे देखते हैं बजट?
देखिए बजट में तो कुछ भी नहीं है। मैं माननीय वित्त मंत्री जी ने तो लगातार अपने दस साल की उपलब्धियां गिनाते रह गई। और रही बात महंगाई की, आस जो लगा के बैठे हुए थे, महंगाई कम नहीं हुआ। दूसरी बात है कि मैंने देखा कि पच्चीस करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर आ गए, तो फिर ये अस्सी करोड़ लोग जो गरीबी रेखा से नीचे जो अनाज खा रहे हैं, ये कौन लोग हैं?
हम्म।
तो इस तरह का जुमलेबाजी वाला ये बजट था, टोटल जुमला था और बजट में कुछ भी नहीं था।
तो नीतीश कुमार खूब तारीफ कर रहे हैं।
देखिए अब तो उनका विश्वसनीयता ख़त्म हो गया। जिस आदमी के नाम से कितने अवार्ड थे और बिहार के लोग गर्वान्वित भी महसूस कर रहे थे, पक्ष हो विपक्ष हो, लेकिन अब एक ये जनरल नॉलेज का क्वेश्चन भी हो गया है।
हम्म। जनरल नॉलेज का
हाँ, कि चार बार इलेक्शन हुआ, नौ बार मुख्यमंत्री बनने वाले किस राज्य के नेता हैं भाई? तो ये सब चीज़ वो करते हैं। अभी अब जिस तरीके से भाजपा के लोग कहते थे कि गांजा पीते हैं, इनका मानसिक संतुलन खराब हो गया है, ये कुछ सोच नहीं पा रहे हैं, बीमार हो गए हैं, अब बोल रहे हैं तो वही उन्हीं लोग से प्रतिक्रिया लीजिएगा बीजेपी वालों से कि इस बजट को अच्छा कहे हैं तो किस परिप्रेक्ष्य में अच्छा कहे हैं।
कह रहे हैं युवाओं के लिए है, महिलाओं के लिए है।
महिलाओं के लिए क्या है? निर्भया फंड जो था उसको तो बढ़ाया नहीं गया है। दूसरी बात है कि महिलाओं के लिए तो गैस का दाम कम होना चाहिए था। गैस का दाम, महंगाई, जो खाद्य पदार्थ हैं उनका दाम जब कम होगा, महिला के लिए तो ये था, आपको ये इनकम टैक्स का स्लैब नहीं बढ़ा, उसको जस का तस छोड़ दिया गया, तो महिलाओं के लिए तो कुछ हुआ ही नहीं है। हाँ, व्यापारी ज़रूर खुश है।
व्यापारी,
हाँ बिल्कुल, व्यापारी खुश है, व्यापारियों को बढ़ावा दिया जा रहा है, क्योंकि चुनाव में तो वही लोग फंडिंग करेंगे, भाजपा का तो वही आधार है ना मंदिर बनवाने में, चुनाव लड़वाने में वो लोग उस, उनको मदद करते हैं। इसलिए व्यापारी खुश है, बाद बाकी देश के हर जनता, हर वर्ग, हर तबके के लोग दुखी हैं।
करें महंगाई घटेगी इस बजट
किस वजह से?
जो पेश किया गया।
कुछ भी नहीं घटेगी। अब तो चुनाव आने वाला है, चुनाव के दस दिन पहले थोड़ा सा घटेगा, इसलिए कि वोट लेना है।
हम्म।
लेकिन अब देश की जनता सब समझ गई है और नहीं समझ रही तो समझना पड़ेगा, क्योंकि ये लोग जुमलेबाज कर, जुमलेबाजी करने वाले लोग हैं और देश के पब्लिक प्रॉपर्टी को बेच के राजनीति करने वाले लोग हैं। अभी देश कितना कर्ज में डूबा हुआ है आप भी जानते हैं। मनमोहन सिंह जी की सरकार थी तो हम लोग बहुत कम कर्ज था, लेकिन अभी लगभग मुझे लगता है कि अढ़ाई लाख करोड़ हो गया है कर्ज। तो ये कर्ज किसके ऊपर है? नमक के रूप में, तेल के रूप में, दाल के रूप में, चावल के रूप में, सब्जी के रूप में, प्याज के रूप में, सिलेंडर के रूप में जो हम खरीदते हैं, जो टैक्स भरते हैं, ये कर्ज हम मोदी जी ले रहे हैं, कर्ज हम हमारी जनता भर रही है।
सिलेंडर भी महंगा होगा।
सिलेंडर महंगा है ये, अब वो सस्ता करना ना चाहिए। जब Congress की सरकार बनी, राजस्थान में थी, छत्तीसगढ़ में थी, अभी तेलंगाना में है, तो आपको कर्नाटका में चाहे चले जाइए हिमाचल में, तो जहाँ हमारी सरकार थी वहाँ तो चार सौ रुपये सिलेंडर मिल रहा है। अब मिलता था राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में, लेकिन जहाँ इनकी सरकार है ये दाम क्यों नहीं कम करे? पूरे देश में कम क्यों नहीं कर रहे हैं गैस का दाम? जब सिलेंडर का दाम हमारे समय में, Congress के टाइम में, यूपीए के टाइम में जब चार सौ रुपये था, तो इनकी कोई मंत्री थी, पता नहीं अब दिखाई उखाई नहीं पड़ती हैं, तो उस समय लगता था बेरोजगार थी बेचारी, तो सिलेंडर उठा उठा के प्रदर्शन करती थी, पता नहीं हम नाम नहीं लेना चाहते हैं उनका, तो उनको बड़ा महंगाई लगता था।
स्मृति ईरानी की बात करें
अब लगता है कि उनकी आर्थिक स्थिति सुधर गई है, इसलिए बारह सौ का भी सिलेंडर उनको सस्ता लग रहा है।
पहले स्मृति ईरानी पर तो आप बोलती थी, अब नाम लेने से बच रही हैं।
क्यों नाम लेंगे भाई? क्या कौन ऐसा वे वेलफेयर का काम कर रही है कि उनका नाम लिया जाए? उनको रखा गया है सिर्फ Congress को टारगेट करने के लिए, राहुल जी पे टारगेट करने के लिए। तो वैसे लीडर को हम लोग कोई नोटिस नहीं करते हैं, बिल्कुल नहीं।
नोटिस नहीं लीजिएगा।
हम लोग क्यों नोटिस करेंगे भाई? नोटिस ही नहीं लेते हैं वैसे लोगों का।
अच्छा, अब बात करते हैं बिहार की। नीतीश कुमार के गुण आप भी गाते थे कि नीतीश कुमार बिहार में कितने काम किए हैं, काफ़ी बिहार को ऊंचाई पर ले गए।
देखिए, गुण गाने की बात नहीं है। हम Congress पार्टी ऐसी पार्टी है कि वो झूठ नहीं बोलती है और राजनीतिक पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए किसी को बदनाम नहीं करती है। लेकिन भाजपा है कि अभी आपके चैनल के माध्यम से हम भाजपा के लोगों से और भाजपा की महिलाओं से पूछना चाहते हैं, जब सदन में माननीय मुख्यमंत्री जी ने जनसंख्या जनगणना और उसके बाद में जो परिवार नियोजन पे उन्होंने जो बात रखी, महिलाओं के लिए। तो कितनी महिला एमएलए थी जो रो भी रही थी।
हम्म।
बहुत से आरोप लगा, पीसी हुआ, क्या हुआ, हम लोग शर्म से डूब गए, सदन में कैसे जाएंगे। हमको तो उसी दिन से चिंता है, अट्ठाईस तारीख से।
उसी दिन से आपको चिंता है।
हाँ, हमको चिंता होगी कभी लोग बैठेंगे कैसे उनके साथ। और कुछ नेता जो महिला थी वो तो उन्होंने तो बहुत मतलब अभद्र टिप्पणी की है, बहुत गंभीर आरोप उन्होंने लगाया।
सदन के बाहर आकर रो रही थी।
हाँ, रो भी रही थी। और एक महिला तो इतना गंभीर आरोप लगाई जो सीनियर भी हैं। मैंने देखिए भाजपा के लोग महिलाओं के मुंह से क्या-क्या कहवा देता है सत्ता में आने के लिए। और वो बोली भी कि माननीय मुख्यमंत्री जी गांजा पीते हैं और क्या-क्या करते हैं कि हम लोग को तो शर्म आ रहा है भाई।
हम्म।
अब तो हमको चिंता हो गई है इन महिलाओं का भाई कि इनकी सुरक्षा खतरे में है
नीतीश कुमार एनडीए में गए तो महिलाओं की सुरक्षा खतरे में है।
भाई। तो हम लोग थोड़ी आरोप लगाए थे, हमने तो आकर के मीडिया के सामने कहा कि उन्होंने परिवार नियोजन के लिए जिस तरीके से खुल के बोला है, और आज भी हम बोल रहे हैं अपने बयान पे कायम है कि हमको ना उस दिन शर्म आई थी और ना आज शर्म आ रही है।
हम्म।
क्योंकि परिवार नियोजन पे जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी ने सदन में बात रखी तो शर्म की बात नहीं थी, लेकिन जो शर्माया फिर वो गंगा जल के साथ वो तुलसी तांबा कैसे घोट लिया, कैसे फिर नीतीश कुमार जी के साथ चले गए वो लोग। अब वो लोग बैठेंगे कैसे, नज़र कैसे मिलाएंगे, बात कैसे करेंगे? यदि महिला मंत्रिमंडल में शामिल हो जाएगी तो फिर कैबिनेट के बैठक में कैसे बैठेंगी? इस बात का चिंता है मुझे, बिल्कुल चिंता करें भाई, महिला है तो महिला का तो चिंता करना पड़ेगा ना।
आप चिंता कर रही हैं? नहीं, कल तक जो विरोध कर रहे थे आज नीतीश कुमार के गुण गा रहे हैं, जो कल तक नीतीश कुमार के गुण गा रहे थे वो आज विरोध कर रहे हैं।
बिल्कुल नहीं विरोध कर रहा है। जो अच्छा काम होगा चाहे कोई भी करे, विपक्षी करे, पक्ष करे, उसका विरोध नहीं होना चाहिए। लेकिन जिस तरीके के राजनीति में नीति और नियत दोनों में खोट हो तो फिर वैसे लोगों पे जनता भरोसा कतई नहीं करती है।
अच्छा, आप Congress पार्टी से आती हैं और जिस समय सरकार बदल रही थी उस समय यह भी आरोप लगा था कि Congress के कई विधायक टूटने वाले हैं।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि विधायक टूट नहीं रहे थे, मोदी जी का ज़मीन खिसक रहा था राहुल जी के आने से।
हम्म।
और राहुल जी जिस तरीके से 6000 किलोमीटर की पदयात्रा दोबारा शुरू किया है, न्याय भारत जोड़ो न्याय यात्रा, जिसमें महिलाओं के लिए, युवाओं के लिए, श्रमिकों के लिए, सामाजिक विषमता को ख़त्म करने के लिए, तो ये तमाम मुद्दे हैं जहाँ पे लोगों के साथ अन्याय हो रहा है। तो इन लोगों को लगा कि ये बहुत अच्छा समय है, नीतीश माननीय मुख्यमंत्री जो बिहार के हैं, ये तो पलटी इधर उधर, इनको न नियत और नीति इनकी एकदम खोट है, इनके नियत में, इनकी नीति भी कोई सही नहीं है, न सेकुलर है न कम्युनल है, पता ही नहीं चलता है। तो वो लोग, कुछ लोग को मुझे तो लगता है कि इनके कुछ जो नेता हैं जिनको ईडी सीबीआई का डर होगा, निश्चित रूप से डर होगा, इसलिए डर के मारे होंगे, बहुत होंगे, तभी तो वो लोग डर के मारे रातों रात, जैसे राहुल जी का प्रोग्राम था, हम लोग Congress पार्टी ने निमंत्रण दिया कि माननीय मुख्यमंत्री जी पूर्णिया के सभा में रणभूमि मैदान में सम्मिलित होंगे, तो आनन फानन में एट ए टाइम इतने कम समय में पलटी मारना, सरकार बना लेना और प्रधानमंत्री का जो कार्यक्रम है चार तारीख को उसको कैंसिल कर देना, ये क्या है भाई?
हम्म। कोई है जेडीयू में ऐसा? हम्म।
ये राहुल से डर करके इन लोगों ने इस तरह का कदम उठाया, जिसको बिहार की जनता कभी माफ़ नहीं करेगी। और बिहार की जनता ने कि पूर्णिया के सभा में सम्मिलित होकर के ये बता दिया कि हमारा प्यार स्नेह Congress के साथ है।
Congress की बात कर रहे हैं, पर Congress पर ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आरोप लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि सीटों का बंटवारा नहीं कर रहे थे, इसीलिए।
देखिए, देहात में वो कहावत है, हम लोग गांव से आते हैं और बिहार समझिए कि गांव का ही राज्य है, तो देहात में हमारे बूढ़े बुजुर्ग कहते थे कि रोए के मन रहे अखिया खुदा गल।
हम्म।
जब रोना रहेगा और किसी के सामने रो नहीं सकते हैं तो कहेंगे कि मेरा आँख खुदा गया है उंगली से, इसीलिए हम रो रहे हैं। तो जाना था उनको, वो तो एक जगह कहीं रहते नहीं हैं, उनको है स्वयंभू नेता हैं माननीय मुख्यमंत्री जी। हाँ, स्वयंभू नेता, वो सब कमुए कहेंगे एगो क्या बोलते हैं रोड का गली नली सब के उद्घाटन खुद करेंगे और उस पर उनका नाम होना चाहिए।
स्वयंभू नेता,
दूसरा का नाम आया कि उनका हो गया तबीयत खराब, तो उसके बाद में वो किसी को बर्दाश्त नहीं करते। वो स्वयंभू नेता हैं, फिर वहाँ दस दिन रहेंगे, दस दिन तक उन सब ठीक रहेगा, फिर पंद्रहवा दिन से उनका दम घुटने लगेगा।
क्या लग रहा है कि फिर से आएंगे नीतीश कुमार? आप लोग
अब आए आने का सवाल ही नहीं है। हम लोग बिल्कुल दम घुटेगा, लेकिन हम लोग वैसे नहीं हैं।
नहीं, आप ही करें, दम घुटने लगेगा।
Congress पार्टी जो है भाजपा जैसी जुमलेबाज पार्टी नहीं है। जेपी नड्डा एक तरफ बोलते थे कि मैं क्षेत्रीय पार्टियों का खत्मा करूंगा, है ना, तो खत्मा तो कर रहे हैं बैठ करके, और ये उसी बात पर भाग है कि मेरा खत्मा हो जाएगा।
हम्म।
उधर आए अमित शाह जी को तो चैन नहीं रह मिलता था, दौड़ दौड़ के दौड़ दौड़ के, बहुत लोकप्रिय पार्टी है, बहुत जन उपयोगी अपने काम किया है पूरे देश में, तो आपको गठबंधन की क्या जरूरत थी भाई। तो बिहार दौड़ दौड़ के दौड़ दौड़ के इतना दौड़ के आए, कभी कहते खिड़की बंद है, कभी कहते दरवाज़ा बंद है, है ना, तो खिड़की दरवाज़ा बंद था, फिर कहाँ से कौन वेंटिलेशन से घुस गए नीतीश कुमार जी, ये हम नहीं जानते हैं। तो ये तो इन लोगों का राजनीति का नीति और सिद्धांत है भैया, बोलते कुछ है करते कुछ है। Congress पार्टी जो बोलती है वही करती है। हमारे नेता राहुल जी ने रणभूमि मैदान से कहा कि माननीय नीतीश कुमार जी चले गए तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, और अब कभी भविष्य में उनको हम लोग लेंगे नहीं।
हम्म। चलिए एक सवाल आखिरी लेंगे। बिहार में सत्ता परिवर्तन हुआ, लालू यादव तेजस्वी यादव पर, यानी कह सकते हैं लालू परिवार पर ईडी का कार्रवाई खूब हो रहा है।
देखिए, हम तो आपके चैनल के माध्यम से यही कहेंगे कि भाजपा के हैं, भाजपा के ये लोग यार हैं, ईडी और सीबीआई। इनको गठबंधन तो हो गया है पार्ट, पॉलिटिकल पार्टी से, लेकिन सब का दवाई ईडी और सीबीआई से करवाते रहते हैं। काहे नहीं किसी व्यापारी के यहाँ छापा पड़ता है भाई?
काहे नहीं किसी अधिकारी के यहाँ छापा पड़ता है? क्या सब अधिकारी व्यापारी ये सब ईमानदार है? जाके देखिए कितना महंगाई बढ़ा हुआ है। कभी प्याज का कालाबाजारी होता है, कभी आलू का कालाबाजारी, कभी दाल का, कभी तेल का, कभी मसाला का, कभी आटा का, कभी चीनी का। तो व्यापारी के यहाँ काहे नहीं छापा मारते हैं भाई कि काहे इतना कालाबाजारी कर रहे हो? अधिकारी के यहाँ काहे नहीं होता है जो इतना इतना कमीशन खाता है? कमीशन खोरी बढ़ गया है। तो देखिए ये सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल पार्टियों को दबाव बना करके लोकतंत्र को ख़त्म करना चाहते हैं। लेकिन याद रखना चाहिए भाजपा के लोगों को कि जब हिंदुस्तान के लोगों के पास खाने के लिए नहीं था, कपड़ा नहीं था, तो एक वस्त्र पहन के अंग्रेज़ों को लड़के खदेड़ दिए। तो अब हिंदुस्तान के पास एक बहुत बड़ा ग्रंथ है जिसको संविधान कहते हैं, उसके माध्यम से वो अपनी लड़ाई लड़ेंगे और भाजपा को खदेड़ेंगे।
चलिए, क्या कुछ करे थे प्रतिमा दास, हमने आपको सुनवाया है। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे लाइव के साथ। धन्यवाद।